नमस्कार भाईयों बेहनों मेरे नने नने प्यारे प्यारे बच्चों कैसे हैं आप आजापी दादी नानी फिर हाजिर है रमायन में से आपको एक नई कहानी सुनाने के लिए पिछले एपिसोड में हमने देखा कि किस तरीके से जिस भी पत्थर को नील और नल चूते हैं वो तैरने लग जाता है लेकिन जुड़ता नहीं है तब हनुमान जी कहते हैं कि पत्थरों पर राम ना मंकित करिये राम की महमा को जानिये तो पत्थर सच में जुड़ जाते हैं और राम की क्रिपा से से तू बन जाता है समुद्र पर से तू बन जाने के पश्चात राम जी हनुमान की पीट पर लक्षमन जी अंगत की पीट पर बैठ कर से तू पर होते हुए विशाल सागर पार कर लेते हैं पूरी सेना भी सुग्रीव के नेतरतब में लंका पहुँच जाती है इस सेना के पहुँचते ही राक्षसों में हलचल मज जाती है उनको याद आता है कि एक बानर आया था जिसने लंका को जला दिया था उनके अंदर डर है उदर रावन शुक और सारन को बुलाकर आदेश देता है कि राम वानरों की सहाइता से से तू बांध कर लंका के द्वार पर पहुँच गया है तूम अब वानरों का वेश बनाकर शत्रों की सेना में गुज जाओ और उनकी पूरी शक्ति का पता लगाओ वेदोनों शुक और सारन वेश बदलकर वानर सेना में गुज जाते हैं लेकिन विभीशन जी की नजर से बच नहीं पाते उन्हें राम के सामने पेश कर दिया जाता है राम तो करुना शील है राम तो दया ने दी है उनको देज कर पूछते हैं तो वो कहते हैं कि राजभक्त के कारण से हमें ऐसा करना बढ़ा है रामजुन के सच्चाई पर बहुत प्रसंद होते हैं कहते हैं कि आपने जो भी जानना है जान लीजिए लेकिन हम लोग आ रहे हैं और आरे लोग किसी शस्त्र विहीन पर शस्त्र नहीं चलाते हैं आप लंका में डर छोड़ कर चले जाएं रावन के पास जाकर सारा विवरन बताते हुए बताते हैं कि उनके पास वीर वानर बहुत अधिक है उन्होंने कल राक्ष सेना के विनाश की बात कही है इधर मंदोद्री जी बहुत समझदार है रावन की पतनी है रावन से कहती हैं प्रियतम क्रोध यहां कर मेरी बात सुनिये वैर उसी से किया जाता है जो बुद्धी और बल से जीतने योग्यों आप में और उनमें वैसे ही फरक है जैसे सूर्य और जुगनु में उन्होंने विश्णु रूप में मधु केटव को मारा महान शुर्वी दिती के पुत्र हेरनाक्ष औ भी मार दिया था उन्होंने बाली का वद कर दिया वही प्रिच्वी के भार हरन करने के लिए प्रकट हुए हैं आप तो उनकी शरन में जाकर सीथा जी को सौप दीजिए और पुत्र को राज्य देकर वन में चले जाए और राम का बजन कीजिए ऐसा कहकर वंदोद्री काम की शरन में चले जाएं ताकि मेरा स्वाग अचल रह जाए रावन कहता है कि तुम जानती हो कि मेरे जितना वीर योदा धर्ती पर नहीं है वरून कुबेर पावन यम्राज सभी दिखपालों को तथा काल को भी मैंने अपने भुजाओं से जीत लिया है देवता दाना मन मनुष्य तो मेरे पूरे वश में हैं तुम क्यों डरती हो मंदोद्री समझ गई कि काल के वश में होकर ही रावन अभिमान में आ गए हैं और ऐसी बाते कर रही हैं रावन सभा में आकर मंत्रियों से पूछता है कि शत्रु के साथ कैसे युद्ध करना है मंत्री चापलूस ह कहते हैं ऐसा कौन सा बैय है मनुश्य वान और भालू तो हमारे बोजन है मंत्रियों के बाते सुनकर रावन का पुत्र प्रहस हाथ जोड कर बोला ये सब मंत्री खुशामत कर रही हैं पिता जी सिरफ बातों से पार नहीं पड़ेगी एक ही बंदर समुद्र लाक कर यहां आया था क्या तब तुमको भूक नहीं थी तुमने उसको क्यों नहीं खाया जिसने खेल खेल में समुद्र बंदवा दिया सेना सइच सुबेल परवत पर डेरा लगा लिया क्या वैसा धारन मनुश्य है हे ताथ मेरी इबात गौर से सुनिए मुझे मन में कायर ना समझ लीजिए आप नीती सुनिए पहले दूद भेजिए फिर सीता जी को भेज कर राम से मेल करीजिए यदि में पत्नी को लेकर चले जाते हैं तो बिना मतलब से जगडा नहीं करना चाहिए और नहीं माने तो डटकर युद्ध भूमी में मार काट करें रावन ने गुस्से में भर कर कहा अरे मुरक तुझे ऐसी बुद्धी किस ने दी तू तो मेरे वंश के अनुकूल ही नहीं है पीता जी के कठोर वच्चन सुनकर प्रहस्त भी अपने गर चला जाता है इधर राम रार को परवत पर बैठे हैं सब उनकी सेवा में हाजिर हैं राम चांद को देख कर कहते किता खुबसूरत नजर आ रहा है उनको देख कर सीटा की याद आती है तब वो कहते हैं दक्षिंदिशा की ओर देखो बादल कैसा घुमड रहा है और बिजली चमक रही है बादल हलके हलके स्वर में गरज रहे हैं तब भीशन बताते हैं कि बिजली या बादल नहीं है लंका की चोटी पर रावन का एक मेहल है रावन वह नाच गाना देख रहा है रावन ने बादलों के डंबर जैसा विशाल काला छत्र धारन कर रखा है यही बादलों जैसा दीख रहा है मंदोदरी के कानों में करन फूल हैं वहीं बिजली जैसे दिखाई दे रही हैं रावन का विम फूल गिर गया बान कोई देख नहीं पाया और वापिस तरकस में आकर रहे गया रक्षत सोचने लगे ना वुकम पाया ना आंदी आई ना कोई अस्त्र शस्त्र दिखाई दिया ऐसा कैसे हुआ रावन हंसकर उनकों धांडस बंदाता है कि मेरे लिए तो सिरों को कटना ही शुब होता है फिर अप्षकुन कैसे अब रावन समझ जाता है कि शत्रू कमजोर नहीं है अब माया और चल का सहारा ले लेता है उसने महा बली महा माया भी माया विशारत राक्षस विद्दू जीय कि जल्दी से राम का माया निर्मित सिर्द लाकर दो रावन के आग्या पाकर वे जल्दी से राम का सिर्द बनाकर लाता है जो खून से लत्पत्व है उस मस्तक बान की नोग पर रखकर रावन अशोक वाटिका में जाकर सीता से बूलता है हे सीते तुने राम की शक्ती पर विश्वास करके मेरा कहना नहीं माना देख युद भूमी में तेरा पती राम मारा गया वैवानरों के भरोसे मेरे साथ युद करना चाहता था रात को जब वानर सेना सहित राम और लक्षमन सो रहे थे तब मेरा सेना पती प्रहस्त विशाल सेना लेकर वहां गया बहुत सारी सेना मारी गई जो बचे में प्रान लेकर भाग गए वहां से तुझे प्राप्त करने के लिए मुझे इतने लोगों को मारना पड़ा अब तेरा कोई सहारा नहीं है तुम मुझे पती रूप में सविकार कर ले इतना कहके रावन ने सिर सीता के सामने रख दिया जब सीता ने है और धरती बाद मुर्चित होकर गिर पड़ी वापिस होश में आई फिर रोने लगी आज मैं विद्वाव हो गई आप मुझे किसके भरो से छोड़ गए प्रियतम मैं रो रही हूं और आप मुझे चुब भी नहीं करा रहे ऐसे निर्मोही तो आप कभी भी थे नहीं जखेला छोड़ कर चले गए है नीच रावन तुने उन दोनों भाईयों को तो मार दिया अब मेरा सिर भी काट कर अपने क्रिपान की प्यास बुझा ले तल्वार उठा कर अपना काम कर ले उसी समय के राक्षस ने आकर रावन को सूचना गी कि मंत्री प्रहस आपसे अभी मिलना चाहते हैं अब रावन सिर लेकर चला जाता है तभी विभीशन की पत्नी सूचना पागर अशोक वाटिका में आती है और सीता जी की मूर्शा दूर करके समझाती है कि रावन ने जो तुम से कहा है वे सब जूट है यह सिर्फ माया से बनाया गया है तुम भूल गहीं कि लक्षमन दिनराथ राम की सेवा में रहते हैं तो फिर कैसे सिर उनका कटा जा सकता है राकशसी सेना युद्ध के लिए तयार हो रही है यरी राम और लक्षमन मर गए होते तो यह किसके लिए होती अब सीता जी समझ जाती है कि रावन उन्हें पाने के लिए इस हद तक भी गिर गया जो महापंडे कहलाता है अब महापापी बन गया अगले एपिसोड में हम अंगज को रावन के दरबार में मिलेंगे जैश्रीराम